Hello student, welcome to this video. Quarterly exam यानी कि त्रैमासिक परीक्षा कक्षा 10वीं इंग्लिश का आपका कल पेपर होने वाला है। इसके लिए देख सकते हैं यहाँ पर जो प्रश्न आपके पूछे जाएंगे किस प्रकार से होंगे, मैं आंसर सहित आपको बताऊंगा। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं सेक्शन बी में से आपके जो लेटर एप्लीकेशन पूछे जाएंगे पहले हम वो देखेंगे, उसके बाद आगे किस प्रकार से क्वेश्चन होंगे। देखिए चल सबसे पहले देख सकते हैं you are Manasvi Srivastava study in government high school Chhindwara MP, write an application to your principal for school leaving certificate. SLC के लिए आएगी स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट या फिर ट्रांसफर सर्टिफिकेट या फिर करेक्टर सर्टिफिकेट, ठीक है, कोई भी आप से पूछी जाए एक ही प्रकार से लिखनी होती है। तो चलिए इसका आंसर आप देख सकते हैं यहाँ पर। देखिए to the principal of government high school Chhindwara MP। तो सबसे पहले आपको करना क्या होता है, जो भी स्कूल का नाम इसमें दिया जाता है वही लिखना होता है। जैसे कि यहाँ पर दिया गया है गवर्नमेंट हाई स्कूल छिंदवाड़ा, ठीक है, तो इसका नाम हमने लिख दिया यहाँ पर government high school Chhindwara MP, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर क्या लिखना होता है, सब्जेक्ट लिखना होता है। सब्जेक्ट किसके लिए, मतलब किस क्यों लिख रहे हैं आप, तो इस विषय में हमने लिखना होता है। देखिए an application for school leaving certificate, school leaving certificate देखिए इसमें से कोई एक आएगी, आपकी सभी नहीं आएंगी, तो किसी भी कोई भी आए तो आपको लिखना सेम तरीके से है, ठीक है। बस वहाँ पर आपको जैसे सीसी लिखा है तो वहाँ पर टीसी कर देना है, जैसे सीसी की पूछे तो सीसी कर देना है, एसएलसी की पूछे तो एसएलसी कर देना है, ठीक है। तो बस चेंजेस करना है आपको, ठीक है। तो आप सभी कोई भी लिख सकते हैं। उसके बाद लिखने यहाँ पर लिखना है रिस्पेक्टेड सर। रिस्पेक्टेड सर लिखने के बाद लिखेंगे I beg to say that I am a regular student of tenth A in your school, as my father has been transferred from Chhindwara to Shivpuri, therefore I kindly request you to issue me my transfer certificate at the earliest so I may take further admission, ठीक है। यदि एसएलसी का पूछा है तो आपको यहाँ पर देखिए यहाँ पर टीसी की जगह एसएलसी लिख देना है, ठीक है। अब करेक्टर सर्टिफिकेट का पूछता है तो आपको इसी प्रकार से आप लिख सकते हैं। करेक्टर सर्टिफिकेट में थोड़ा चेंजेस करना होता है उसमें, तो यदि पूछता है तो आप कर लेंगे। वैसे तो आपका टीसी एसएलसी एक कोई आ जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं, देखिए अगला, देखिए यहाँ पर ये लिखने के बाद यहाँ पर लिखना है थैंकिंग you sir और your faithfully, जो भी आपका प्रश्न में नाम दिया जाएगा ना, यहाँ पर देखिए इस प्रश्न में जो नाम दिया गया था, यहाँ पर देखिए ये नाम दिया गया था मनस्वी श्रीवास्तव, तो ये आपको वही लिखना है, ठीक है। और यहाँ पर डेट आप डाल सकते हैं अक्टूबर सात दो हज़ार बाईस, इस प्रकार से हो जाएगा। अब देखिए दूसरा प्रश्न आप देख सकते हैं, you are Yashasvi Srivastava studying in government CM rise school Guraiya MP, write an application to your principal for issuing book bank. ठीक है, बुक बैंक की एप्लीकेशन देखिए बहुत ही ज़्यादा ये पूछी जाती है और इस बार भी चांसेस बहुत ज़्यादा है कि पूछी जाए। तो देखिए यहाँ पर देख सकते हैं to the principal government CM rise school, school का जो नाम दिया वो लिख देंगे। उसके बाद लिखेंगे application for issuing book bank from books from book bank, ठीक है। तो इस प्रकार से लिख लेंगे। अब देखिए आपको छुट्टी को छुट्टी की जो एप्लीकेशन है यानी कि लीव की जो एप्लीकेशन है वो तो आपको आती ही होगी, उसको भी तैयार करके रखना है, उसको भी नहीं छोड़ना है, ठीक है, वो भी कर लेना है, करके रखना है। उसके देखिए रिस्पेक्टेड सर यहाँ पर लिखेंगे most humbly I beg to say that I am student of your I am student of class tenth लिखेंगे आप, ठीक है, आप टेंथ में तो टेंथ लिखेंगे of your school. My father is poor, he is He is a class third employee in the company, we are fourth brothers, so we can, so he can not afford my study and to buy me books. I therefore request you to issue me my books from the school book bank, I shall be obliged. तो इस प्रकार से हो जाएगा। उसके बाद थैंकिंग यू योर ओबेडेंटली लिखना है और नाम लिखना है जिसका भी इसमें क्वेश्चन में दिया है, ठीक है। यदि क्वेश्चन में कोई नाम नहीं दिया जाता है तो आप अपना लिख सकते हैं, यहाँ पर कोई भी नाम लिख सकते हैं, इसमें ज़रूरी नहीं है, ठीक है। अब देखिए तीसरा प्रश्न देखिए, you are Deepansh, write a letter to your friend inviting him to attend the marriage ceremony of your sister, ठीक है। तो ये ब्रदर सिस्टर मैरिज का जो होता है लेटर, ठीक है, अपने फ्रेंड को इनवाइट करने के लिए होता है, ये जरूर आता है, बा-, बार बार पूछा जाता है। तो देखिए इस प्रकार से लिखना होता है। यहाँ पर देखिए पहले आप एड्रेस लिखेंगे जहाँ से लिख रहे हैं, ठीक है, हाँ नहीं नहीं, नहीं जिसको लिख रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर लिखेंगे। तो उस, उसके बाद डियर सूरज, जिसको लिख रहे हैं इसका नाम यहाँ पर लिखना है, तारीख भी लिख देनी, जिस प्रकार से लिखा है वैसे लिखना है आपको, ठीक है। डियर सूरज, तो इस प्रकार से आप पूरा यहाँ पर लिख सकते हैं। योर लवलिंग, जिस जो लिख रहा है यानी कि आप लिख रहे हैं तो आप अपना नाम लिख सकते हैं, यदि क्वेश्चन में दिया है तो उसका भी नाम लिख सकते हैं जैसा कि यहाँ पर दिया गया था। अब देखिए वंडर ऑफ साइंस का निबंध बहुत ही ज़्यादा पूछा जाता है, इसको भी आप देख लीजिए। और उसके साथ ही हम ट्री, पेड़ों का इंपॉर्टेंस ऑफ ट्री का भी निबंध देखेंगे, इंट्रोडक्शन हो जाएगी। उसके बाद देखिए साइंटिफिक इन्वेंशन दूसरी हेडिंग देख लीजिए, means of transport and communication तीसरी हेडिंग हो जाएगी आपकी, कंप्यूटर, डिसएडवांटेज, कंक्लूजन, ये सभी हेडिंग्स हो जाएंगे आपकी। अब इंपॉर्टेंस ऑफ ट्रीज पर निबंध भी आपको लिखना है, ठीक है, ये निबंध भी आता है आपका इंपॉर्टेंस ऑफ ट्रीज पर। इंट्रोडक्शन देखिए इस प्रकार से हो जाएगा, दूसरी हेडिंग इस प्रकार से हो जाएगी। तो देखिए सिंपल सी हेडिंग है, इनको याद कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सभी हेडिंग्स हो जाएंगी, पांच हेडिंग्स हैं इसमें, सॉरी छः हेडिंग्स हैं, कंक्लूजन तक ये आपके हो जाएंगे, ठीक है। अब बढ़ते हैं देखिए अगला, फिल इन द ब्लैंक्स, जो आपके ग्रामर के क्वेश्चन पूछे जाने हैं, ठीक है। तो किस टाइप से आ सकते हैं, देखिए यहाँ पर देखिए ग्रामर, ग्रामर में आप देख सकते हैं, ग्रामर में this is sorry there is, इसमें सम एनी मैनी, आपको क्या भरना है, तो इसमें आ जाएगा there is some water in pool, ठीक है। उसके बाद दूसरा प्रश्न है आई हैव नॉट बॉट, यहाँ पर देखिए I have not bought any milk, ठीक है, हैव नॉट है ना। उसके बाद देखिए how many, how many student are present today, तो यहाँ पर मैनी आ जाएगा। May I take your pen, तो यहाँ पर मे आ जाएगा, ठीक है। और जो प्रश्न है we must to follow traffic rule, ठीक है, ऑट टू भी आता है कई जगह जिसमें मस्ट भी लगा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद when I was young I could, यहाँ पर कुड आ जाएगा, कुड क्लाइंब ट्री, ठीक है। उसके बाद सेवन्थ क्वेश्चन है I would have, I would have, ठीक है, इसमें आएगा I would have buy the mobile if I had money, ठीक है, तो इसमें आपको वुड हैव लगा लेना है, ठीक है। उसके बाद आठवां प्रश्न है he knows the boy who, who is wearing the blue shirt, तो यहाँ पर हु लगा लेना है आपको, ठीक है। उसके बाद देखिए हिज ब्रदर इज एन, ठीक है, आर जे, आर जे मतलब आर, ठीक है, तो ये आपका क्या है, ये स्वर है तो इसलिए एन आएगा, ठीक है, इसका उच्चारण करने पर। दसवां प्रश्न, there is not any water in a pool, he is he has, he has है यहाँ पर, ठीक है, he has written many plays, तो यहाँ पर हैज आ जाएगा, ठीक है भाई, सेम क्वेश्चन ये भी है। उसके बाद तेरहवां प्रश्न, the earth moves, earth moves round the sun, ठीक है, तो यहाँ पर मूव्स आ जाएगा। उसके बाद चौदहवां प्रश्न है, he always comes on the time, तो इसमें कम्स आ जाएगा, ठीक है, तो इस प्रकार से हो जाएंगे ये आपके। अब देखिए do as direct आपके जो पूछे जा सकते हैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर देख सकते हैं he did his work well, तो चेंज इनटू नेगेटिव, नेगेटिव में बदलना है, कैसे बदलेंगे, he did not do his work well, ठीक है, तो इस प्रकार से बनेगा। कई लोग गलती करते हैं, डू फिर से नहीं लगाते, क्योंकि ये तो हमारी यहाँ पर क्या है, ये इसमें डू का मतलब है करना, लेकिन जो हमें did not है ये हमारी हेल्पिंग वर्ब होती है, ठीक है, तो हमें डू तो लगाना ही होगा, क्योंकि सिंपल जब बनाते हैं तो उसमें क्या है, डिड लगती है सेकंड फॉर्म, लेकिन नेगेटिव बनाएंगे तो उसमें तो आपकी फर्स्ट फॉर्म ही लगती है, ठीक है, आपके प्रेजेंट सॉरी पास्ट ऑफ इंडेफिनेट में। उसके बाद देखिए there are selling their house, they are selling their house, change into present perfect, तो इसमें है ये प्रेजेंट, इसमें है प्रेजेंट परफेक्ट में, सॉरी ये क्या कौन सा है, ये है प्रेजेंट कंटिन्यूअस, तो आपको प्रेजेंट परफेक्ट में बदलना है, ठीक है, तो बदलिए इसको, कैसे बदल देंगे, दे हैव, प्रेजेंट परफेक्ट है तो हैव लगेगा, दे हैव सेल का आ जाएगा सोल्ड देयर हाउस, ठीक है, देयर हाउस ज्यों का जो लिख देंगे, तो इस प्रकार से इसका बन जाएगा। चेंज इनटू इंटेरोगेटिव, इंटेरोगेटिव आपको बनाना है, ही हैज टेकन टी, तो इसका बनेगा he has, sorry has he, आपका इस प्रकार से बनेगा हैज ही टेकन टी, और क्वेश्चन मार्क जरूर लगाना है। क्वेश्चन मार्क जो लोग भूल जाते हैं ना उसको नंबर नहीं मिलता है, क्योंकि इंट्रोगेटिव क्वेश्चन मार्क प्रश्नवाचक वाक्य होता है, उसमें क्वेश्चन मार्क जरूर लगाना है। चौथा प्रश्न है, he is too weak to go school, rewrite the sentence using so that, so that का प्रयोग भी जरूर से आपको कर लेना, ये भी आता है। He is too weak to go school, तो इसमें बनाएंगे he is, he is so weak, he is so weak that he, ठीक है, इसके बाद लिखना है he can not go to school, ठीक है, गो टू स्कूल ये पूरा लिख देंगे, तो इस प्रकार से बन जाएगा इसका, ठीक है। He teach Hindi, change into passive voice, passive में बदलना है तो हिंदी आपको पहले ऑब्जेक्ट लिखना होता है, हिंदी कौन से टेंस का है, प्रेजेंट इंडेफिनिट का है, तो इज लगेगा, he is teaching हिंदी इज टॉट, ठीक है, थर्ड फॉर्म लगेगी ना यहाँ पर, तो हिंदी इज टॉट बाय ही का क्या हो जाएगा, हिम, तो हिम लगा देंगे। तो इस प्रकार से आपका बन जाएगा। छठा प्रश्न देखिए, unless you work hard you won't pass. यदि तुम, देखिए अनलेस का मतलब क्या होता है, यदि नहीं, अनलेस का मतलब ही होता है यदि नहीं, यू वर्क हार्ड, तुम कठिन मेहनत नहीं करोगे, यू वोंट पास, तुम पास नहीं हो सकते। तो इसमें आप लिखेंगे यदि नहीं की जगह पर लिखेंगे, अनलेस को बदलना है इफ़ में, तो आप लिखेंगे if you, if you not, if you not by O U, if you not work hard, फिर जो कहते हैं यू वोंट पास, यदि तुम, इफ़ यू नॉट, यदि तुम नहीं करोगे work hard, you won't pass, तुम पास नहीं हो सकते, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका बन जाएगा। सातवां प्रश्न देखिए, सातवां प्रश्न आपको क्या करना है, रीअरेंज करना है। यहाँ पर देखिए ये लिखा हुआ है, इसमें देखेंगे रीअरेंज करना है। इसमें देखिए in the park were playing children football, तो इसमें लिखेंगे, पहले लिखेंगे children were playing football in the park, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लिख लीजिए सभी रीअरेंज करके, तो इस प्रकार से हो जाएंगे। देखिए और भी प्रश्न हम जल्द से जल्द प्रोवाइड कराएंगे, आपको चाहिए तो कमेंट कर दीजिए। इस प्रकार से हमने देखे जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके त्रैमासिक परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इनको जैसे करके जाना। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगले वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इस प्रकार से अन्य विषयों के भी आगे की जो पेपर है आपके सभी आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे इस प्रकार से, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।